अक्टूबर से शुरू हो रहे शक्कर वर्ष में दुनिया भर में शक्कर का उत्पादन बीते वर्ष के मुकाबले करीब पाँच फीसद बढ़ने की उम्मीद जताई गई है। इंटरनेशनल शुगर ऑर्गेनाइजेशन ने शक्कर वर्ष 2022-23 के लिए उत्पादन अनुमान और बीते बीत रहे वर्ष के आंकड़े जारी कर दिए हैं। आईएसओ के अनुसार दुनिया भर में आने वाले वर्ष में शक्कर का उत्पादन कुल एक मिलियन टन रहने की उम्मीद है। बीते वर्ष कुल उत्पादन एक सौ चौहत्तर मिलियन टन था, जबकि शक्कर की खपत का आंकड़ा बीते वर्ष के एक मिलियन टन से बढ़कर एक मिलियन टन तक पहुँचने की उम्मीद है, यानी करीब 5.6 मिलियन टन का सरप्लस स्टॉक हाथ में रहेगा। आने वाले वर्ष के एंडिंग स्टॉक को भी बीते साल के तिरानवे दशमलव एक मिलियन टन से बढ़ाकर छियानवे दशमलव तीन मिलियन टन आंका गया है। दुनिया और भारत में शक्कर उत्पादन बढ़ने की उम्मीद के बीच भारतीय शक्कर उत्पादक अगले वर्ष के लिए करीब पाँच मिलियन टन के निर्यात करार हाथ में लेकर खड़े हैं। सरकार की हरी झंडी और निर्यात की मात्रा पर लगाई गई सीमा में राहत की उम्मीद कर रहे हैं। बीत रहे शक्कर वर्ष में सरकार ने सिर्फ 10 मिलियन टन निर्यात की अनुमति दी थी और बाद में कैपिंग को बढ़ा दिया गया। निर्यात का आंकड़ा 11.2 मिलियन टन तक पहुँचा। आने वाले शक्कर वर्ष के लिए सरकार सिर्फ 8 मिलियन टन निर्यात की अनुमति देगी, ऐसी उम्मीद की जा रही है। उत्पादक और मिलों के अनुसार सरकार इसमें ढील देती है तो अक्टूबर के पहले सप्ताह में ही भारत की शक्कर मिलें 5 मिलियन टन के निर्यात करार करने को तैयार है। अरब और एशिया के देशों में शक्कर की मांग निकल रही है। दरअसल भारत में शक्कर का उत्पादन बढ़ा है और एंडिंग स्टॉक करीब 6.7 मिलियन टन अभी भी हाथ में है। दूसरी ओर इंदौर बाजार में भी शक्कर के दाम बीस रुपए तक गिर गए। दरअसल सरकार ने सितंबर का खुले बाजार के लिए शक्कर कोटा बढ़ाया है। ऐसे में बाजार पर दबाव बना और बाजारों में गिरावट दर्ज की गई। Bureau report, market times TV.